दोस्तों नमस्कार एक बार हमारे तमाम साथ ही दर्सक जल्दी से जल्दी जुड़ जाए और जुड़ने के साथ ही इस वीडियो को इसलिए सेर कीजिएगा ताकि और लोगों में इस तरह की चागरुगता आए पूरी खबर दिखाऊं इससे पहले हमारे तमाम दर्सक एक बार जल्दी से जल्दी जुड़ जाए जो हेडिंग है वो हेडिंग पड़गर आप लोग समझ चुके होंगे कि मैं इस वक्त कौन सी खबर दिखाने वाला हूँ इस वक्त की बड़ी खबर पुलिस द्वारा एक तरह के अगर कोई भी व्यक्ति आपको दिखे तो पुलिस को सूचित जरू कीजिगा पूरी खबर दिखाऊं इससे पहले हमारे तमाम दर्सक जल्दी से जल्दी इस वीडियो को सेर करने के साथ ही जल्दी से जल्दी जुड़ जाए द्रसल अंतराश्टिय भारत पाकिस्त पाकिस्तान से एक गुस्पेटिय को आज गिरफता किया गया है देर रात रात का समय था पाकिस्तान से भायत की सिमा में गुसा जिसके बाद करीब 15 किलो मिटर तक बाहते सिमा के अंदर गाउं में ग्रामिनों के जो गाउं है ग्रामिन सेत्र है वहां पर परवेश कर गया और उसके बाद ग्रामिनों से जब उस युवक ने थार पार करने की ऐसी कुछ बस के लिए पता किया था तो ग्रामिनों को वहां के ग्रामिनों को सक हुआ ग्रामिनों ने तुरंक उस युवक से पोज़ताच करना शुरू कर पूरी खबर दिखाऊं इससे पहले हमाई तमाम दर्सक एक बार जुड़ जाए क्योंकि ऐसी सतक्ता पुलीस के साथ साथ आम लोगों को आम जनता को भी रखनी बहुत जरूरी है सीमा पार कर तारबंधनी पार कर बारती सीमा में गुसे गुस्पेटी को एक गुस्पेटी को फिलाल जो है गुर्पतार कर लिया गया है और लगातार उससे पूछता चल रही है पूरा क्या मामला है हम हमाई तमाम दर्सकों को समझाने की कौसिस करेंगे लेकिन इससे पहले हमाई तमाम साथ ही जूड़ जाए द्रासल गटना अंतराष्टिय भारत पाकिस्तान बॉर्डर की है जहां पर एक पाकिस्तानी गुस्पेटी जो की रात के समय में तार बंदनी पार कर भारती सीमा में गुस्पेटी बारती सीमा में करीब 15 किलोमेटर तक बारती सीमा के अंदर आ गया और उसके बाद वहाँ पर सुबह जब हुई तो वहाँ पर कुछ लोगों से गुरामिनों से उस गुस्पेटी ने लोगों से बार्चित की क्योंकि उसको थार पार करना था अपना जो बार्ड मेर है वो आगे निकलना था उसको लेकर बस के लिए पुष्टाच कर रहा था गुरामिनों से पुष्टाच कर रहा था जब उस युवक ने खुद को पाकिस्तानी बताया तो वहाँ के लोगों ने वहाँ के लोगों ने तुरंत प्रभाव से बीसेप और सुचना एजेंसियों को बीसेप ने उस युवक को गिरफतार कर लिया है फिलाल उस युवक के साथ पुष्टाच चल रही है अलग-अलग सुरक्षा एजेंसियों द्वारा लगातार उस पाकिस्तानी गुस्पेटिय से लगातार पुष्टाच चल रही है हमाय तमाम दर्शकों से इसी खबर के मा अहां का है क्या अधर सीमा पार कर वो हमारे देश में खूपिया जानकारी लेने के लिए तो नहीं पहुचा है ग्रामिन सेत्र के जो लोग है उनके हिम्मत की डाव देनी होगी वाकई में वहां के अंतराष्टिय भाष्ट पाकिस्तान बोर्डर के आसपास जो ग्रामिन है वाकई में उन्होंने बता दिया कि हम लोग जो है बोर्डर के पास जरूर बैटे हैं लेकिन हम लोग सतक जरूर है ग्रामिनों की सतकता के बदोलत ही उस गुसपेटिय को आज ग्रपतार कर लिया गया है फिलाल उस गुसपेटिय से पुस्ताच चल रही है अलग-अलग पास जरूर पहारतिय सिमा में गुसपेटिया गुसा किसलिए गुसा क्या था क्या लेना था क्या कुछ था फिलाल इस पूरे मामले को लेकर अन्य सवालों को लेकर उस गुस्ताच कर रही है खिलाल इस पूरे मामले को लेकर जो है बियसे द्वारा कोई भी किसी भी तरह की पुष्टी जो है वो नहीं की गई है पुलिस द्वारा जो खबर हमें मिली है वो खबर हम आप तक पहुचा रहे हैं तो इस वक्त की ये सबसे बड़ी और अहम खबर जो है यही थी कि पाकिस्तान सीमा पारकार भातिय सीमा में गुष्पेटी जो है वो गुष गया उसको फिलाल जो है पकल लिया गया है अलग-अलग जाज एजन्सियों द्वारा उस गुष्पेटी युवक से जाज की जा रही है पुष्टाज की जा रही है लेकिन इस तरह के संदिक युवक या कोई भी व्यक्ति संदिक अगर आपको दिखे तो आप इस तानिये पुलिस को सूची जरूर कीजिएगा ताकि कोई अन्होनी न हो जाए झाल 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 तो यह इस वात की सबसे बड़ी ख़बर थी अच्छा जल्दी एक और नई ख़बर के साथ आजी होंगे तब तक के लिए दीजे इजाज़त बहुत बहुत सुक्रिया धन्यवाद